नमस्कार, इस वक्त आप डीटीवी देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ अजय कोहली। जैसा कि आप सबको पता है कि पलवल विधानसभा के अंदर अब पंचायती चुनाव है और हरियाणा का तीसरे चरण का ये चुनाव है। इसकी सुगबुगाहट तेज़ हो चुकी है। जैसे ही डेट आई तो लोगों में चर्चाएं तेज़ हो गई और इस वक्त हम पावसर में पहुंचे हैं। पावसर में हुक्के की गुड़गुड़ाहट के साथ, सुबह की शुरुआत के साथ अरशद जी हमारे बीच इस कड़ी में मौजूद रहेंगे। वो जनता से बात करें या बात करें, उनसे हम भी बात करेंगे कि जो अब की बार वो चुनाव में आए हैं तो क्यों आए हैं, ये सबसे बड़ा सवाल रहेगा। आप मेरे साथ आइए जी। देखिए हुक्का देख लीजिए, बहुत ऊंचा है और मेवात में होता भी है। जानना चाहेंगे कि आप थोड़ा अपने बारे में बताइए और राजनीति में क्यों आए, ये आप हमको बताइए।
राजनीति में इसलिए आए हैं, गांव में थोड़ा काम करने के लिए, भाईचारा बढ़ाने के लिए, छोटे बड़े को अपने साथ लेके चलने, जोड़ने के लिए, थोड़ा गांव में जो जिस बिजली की, पानी की छोटी मोटी कमी है उनको दूर करने के लिए और अपने छोटे बड़े को सबको साथ लेने लेके चलने के लिए इसलिए राजनीति में आए हैं।
हाँ, तो किस तरह देख रहे हैं यहाँ की क्या क्या समस्याएं आपके सामने आ रही है जब आप जनता के बीच जा रहे हो?
जनता के बीच जा रहे हैं, कोई रास्ते की समस्या आ रही है, कोई पानी की समस्या आ रही है, बिजली की समस्या आ रही है, लड़ाई झगड़े की आ रही है, जो थोड़ा सा झगड़ा हो जाता है उसको थाने तहसील में पहुंच जाते हैं। हमारी सोच है कि हम थाने तक ना जाने की वो प्रक्रिया करें, जो अपने गांव में ही भाईचारा बना के रखें, गांव में ही निपटोड़ा करें, छोटे बड़े बड़े बूढ़े को छोटे को सबको साथ लेके चलें, सबके मशवरा से काम करें।
किस तरह का प्यार, किस तरह का समर्थन जनता से मिल रहा है?
जनता से पूरा समर्थन, पूरा प्यार काफ़ी मिल रहा है। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह काफ़ी वोटों से जीत करेंगे।
आपकी पंचायत में कितनी वोटें हैं और आपके सामने कई कैंडिडेट और भी सामने हैं, कितना आप वोट यहाँ से उठा पाएंगे, कितना वोट ले पाएंगे?
मेरे सामने तीन कैंडिडेट और हैं, चौथा कैंडिडेट मैं हूँ। ग्यारह सौ तीन वोट टोटल, ग्यारह सौ तीन एक वोट है और उसमें से उम्मीद है इंशाअल्लाह साढ़े पाँच सौ वोट के करीब उठाएंगे।
अच्छा, बात करें यहाँ एक जनता के लिए क्या एक संदेश देना चाहेंगे और यहाँ की जो अहम समस्या शिक्षा की बात करें, जल की बात करें, तो इनको किस तरह देखते हैं?
जनता के लिए जल जल की समस्या दूर करेंगे, बिजली की समस्या दूर करेंगे, रास्तों की समस्या दूर करेंगे सारा, और भाईचारे को एक साथ गुट जोड़ कर साथ लेके चलेंगे।
अपील क्या करना चाहेंगे जनता के लिए, क्या मैसेज देना चाहेंगे, आने वाले वक्त में कैसे प्रत्याशी को चुनें?
आने वाले वक्त में प्रत्याशी को उसी को सुने जो भाईचारे को साथ लेके चले, अच्छा हो, समझदार, विकास करने वाला हो, जो विकास करे गांव में, भाईचारे को बनाए, पूरा विकास करे।
लग रहा है कि अगर अरशद जी को चुना तो यहाँ विकास होगा।
हाँ, विकास होगा काफ़ी, भाईचारा को भी जोड़ के चलेंगे और विकास काफ़ी गांव में पूरा विकास करेंगे।
धन्यवाद। ये हमारे साथ एक भावी उम्मीदवार अरशद जी थे जिन्होंने बताया कि इस क्षेत्र की समस्याएं किस तरह देखते हैं, भाईचारे को एक साथ लेके चलेंगे। हमारे साथ एक बाबा हैं, उनसे बात करते हैं। बाबा तबीयत तबीयत ठीक है?
आओ।
बड़ा मुस्कुरा रहे हैं, छोड़ दीजिए। वोट वोट किस बात पे देंगे अब की बार, अरशद जी को क्यों वोट देंगे?
मैं अरशद अच्छा आदमी है।
अच्छा, भाईचारा भाईचारे की बात करें, भाईचारा रखते हैं?
हाँ, भाईचारे के लिए बिल्कुल बढ़िया साथ देगा।
अच्छा, और क्या कुछ कहना चाहेंगे?
अरे ना और तो कहवे कहा सारे वोट ही देंगे।
हाँ, तो वो वोट ही देंगे और तो। चलो युवा हैं, देखिए नए नए बच्चे हैं और हुक्का पी रहे हैं, मज़ा ले रहे हैं चुनाव का। बात करेंगे आपसे भाई साहब, जानना चाहेंगे, देख आप एक युवा हैं, किस तरह देख रहे हैं युवाओं को?
युवा की भाई अरशद है, नया लड़ नया लड़का है अभी और नए लड़के के साथ में नई बच्चों की सोच को देखेगा, क्या काम कराना है क्या नहीं कराना, हर चीज़ को एक समान लेके चलेगा। पूरे गांव को ऐसा नहीं है कि दूसरी पार्टी या कोई अलग पार्टी इसने हमको वोट नहीं दी, सबको एक साथ लेके चलेगा। कुछ जीते ना जीते ये तो ऊपर वाले के हाथ में है, पर उम्मीद तो यही है।
आप लोग जिता रहे हो ना?
जी, बिल्कुल जिता रहे हैं जी।
अच्छा, उनका कहना है कि हम तो जिता रहे हैं, बाकी और भी हैं उनसे बात करेंगे। जी भाई, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम इरशाद फरहान है।
इरशाद फरहान जी, अब की बार आप चुनाव में किसको वोट करेंगे और क्यों करेंगे?
हमारे जो पड़ोसी है और बराबर का भाई है अरशद, हम उसी को वोट करेंगे अब के इंशाल्लाह, क्योंकि यंग को लाना चाहिए, मतलब पॉलिटिक्स में जो भी है यंग की नई सोच होती है। और जैसे कि हमारे गांव में स्कूल की कमी है एक, यहाँ तक ये आठवीं तक है और और हमारी सोच है कि इसको बारहवीं तक किया जाए स्कूल को।
बिल्कुल मैं देख पा रहा हूँ।
और जो जल की भी काफ़ी दिक्कत होती है हमारे गांव में, निकासी की काफ़ी दिक्कत होती है। और नई सोच वाले जो सरपंच होते हैं उनकी सोच कुछ अलग होती है, क्योंकि पहले जो सरपंच हमारे रहे हैं यानी कि ओल्ड एज के रहे हैं, उनकी सोच यंग से कुछ डिफरेंस होती है। इस वजह से हम गांव से अपील भी करते हैं सभी लोगों से कि अच्छे प्रत्याशी को चुने जो गांव के विकास की ओर ले जाए। इंशाअल्लाह इस बार मतलब अरशद की जीत।
यहाँ बैठे हैं छोटे छोटे और यहाँ हमारे साथ अरशद जी मौजूद रहे, उसी के साथ इस पंचायत के मुख्य लोग भी मौजूद रहे। हम आपको बता दें, एक युवा ने ये भी कहा, जिस ओर जवानी चलती है उस ओर ज़माना चलता है। अब देखना ये होगा कि अरशद जी कितना वोट यहाँ से उठा पाएंगे और इस पंचायत पावसर से कितनी वोटों से वो आगे आएंगे। तो बने आप हमारे साथ, देखते रहें DTV news. Camera person Ismail Mannan जी के साथ मैं आपका अपना अजय कोहली, धन्यवाद।